Hello everyone, welcome to my channel. आज की रेसिपी में मैं बनाने जा रही हूँ भरवा करेले। आज के जो भरवा करेले मैं बनाने जा रही हूँ, ये बहुत कम समय में बनके तैयार हो जाएँगे और इसमें मैंने तेल का भी ज़्यादा यूज़ नहीं किया है। तो वीडियो के लास्ट तक आप बने रहिएगा, आपको बेहद पसंद आएगा। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं भरवा करेले। तो करेले बनाने के लिए सबसे पहले हमें करेलों को अच्छे से साफ़ कर लेना है, देखिए इस तरह से। और यहाँ पर देखिए मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं और इसके बाद हम देखिए क्या करेंगे, गैस के ऊपर कढ़ाई रखेंगे, उसमें हम रख देंगे तेल गरम करने के लिए। तेल के गरम होते ही हम करेलों को फ्राई कर लेंगे। तो आज हम करेले फ्राई करके बनाएँगे, इसे बहुत कम समय में करेले बनकर तैयार हो जाएँगे। तो यहाँ पर देखिए गैस की फ्लेम को आप मीडियम करके और इस तरह से करेलों को फ्राई कर लीजिए। अभी मैंने करेलों में कोई भी कट नहीं लगाया है, क्योंकि कट लगाने से तेल अंदर चला जाएगा, पर मुझे आज तेल इसमें ज़्यादा नहीं यूज़ करना है। तो हम पहले इसको फ्राई करेंगे, उसके बाद इसमें हम कट लगा के अंदर के जो बीज है ना, वो बाद में निकालेंगे। तो देखिए करेले में अच्छा सा कलर लाने तक हम इनको पलट पलट के ऐसे सेक लेंगे। गैस की फ्लेम को आप मीडियम रखिएगा। इसके बाद हम इसको निकाल लेंगे तो चार से पाँच मिनट में अच्छे से हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इनको निकाल लिया है। एक नैपकिन में निकालिएगा ताकि एक्स्ट्रा ऑयल सारा सूख जाए। तो देखिए मैंने वही किया है। और यहाँ पर देखिए तेल कितना सारा बच गया है, क्योंकि बिल्कुल भी ज़्यादा तेल नहीं लगा है, बहुत थोड़ा लगा है। ये हम तेल बाहर निकाल लेंगे, अभी इतना तेल यूज़ नहीं करेंगे। तो चलिए अब करेले के लिए हम एक मसाला बनाकर तैयार करेंगे, वो देख लेते हैं। तो मसाले में देखिए हमने लिया है दो छोटे चम्मच, देखिए मैंने बड़ी वाली जो सौंफ ली है मसाले वाली आती है ना, वो ले लिया है। और दो चम्मच ही खड़ी वाली जो धनिया है वो ले लिया है। इसके बाद मैंने देखिए एक चम्मच मेथी दाना लिया है और इसको देखिए एक मिनट तक भुनेंगे। एक चम्मच हम यहाँ पर जीरा भी डाल रहे हैं, छोटा चम्मच एक जीरा ले लें और ये सारी चारों चीज़ों को मिक्स कर देंगे। इसके बाद हम इसको दो मिनट तक गैस की फ्लेम को मीडियम करते हुए भून लेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए अच्छे से भून गए हैं, मसाले में खुशबू अच्छे से आ रही है। चलिए इसको ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक प्लेट में। इसको ठंडा होने के बाद इसको हम दरदरा सा पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए कढ़ाई इसमें मैंने तेल सारा निकाल दिया, थोड़ा सा दो बड़े चम्मच मैंने यहाँ पर तेल रखा है। तेल हम प्याज को भूनने में यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर देखिए दो मीडियम साइज़ के जो मैंने प्याज आपको दिखाया था उसको मैंने इस तरह से ग्रेट कर लिया है। आप चाहें तो बारीक चॉप कर सकते हैं या इसको पीस के भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर कद्दूकस कर लिया है। तो प्याज हमें भूनना है करीब तीन से चार मिनट तक। ये बढ़िया से भुन जाएगा, जब बिल्कुल सुनहरा कलर आ जाएगा तब तक हमें इसे भूनना है। और यहाँ पर देखिए मैंने प्याज को अच्छे से भून लिया, बस इसी तरह से प्याज को हमें भूनना है, ठीक है। और अब हमें इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करने हैं। सूखे मसाले में मैंने लिया है एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच आप लाल मिर्च का पाउडर डाल दें। बस इसके बाद हमें इसमें कोई मसाले नहीं ऐड करने हैं। अब इसमें वो मसाला डाल रही हूँ जो मैंने पहले से भून के तैयार किया था, उसको मैंने देखिए यहाँ पर पीस लिया है इस तरह से। बस ये दरदरा सा मैंने पीसा है, इसको हम मिक्स कर देंगे प्याज में।
तो इसको मिक्स करने के बाद ज़्यादा पकाना नहीं है, मैंने यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। और अब इसमें खटास लाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पर एक कच्चा आम लिया है। अगर आपके आप पास कच्चा आम नहीं है तो एक चम्मच आप अमचूर पाउडर डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर कच्चे आम को इस तरह से देखिए छील करके उसको कद्दूकस कर लिया है। तो ये अच्छे से गल जाएगा आराम से, इसमें हम नमक डाल देंगे। तो अभी जो मसाला है ना वो गर्म है तो ये आम अच्छे से उसमें मिक्स हो जाएगा। तो कच्चे आम ज़रूर डालिएगा अगर है करेले में, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। और यहाँ पर देखिए मैंने नमक मिक्स कर दिया है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिक्स करिएगा। और देखिए चलिए मसालों को हम एक मिनट के लिए अच्छे से मिला देंगे और इसको रख देंगे ठंडा होने के लिए। जब तक मसाला हमारा ठंडा होता है तब तक हमें क्या करना है, जो मैंने करेले फ्राई किए थे ना उसमें कट लगा के उसके सारे जो बीज है ना वो निकाल लेते हैं। आप इसमें चाहें तो बीज नहीं निकालें तब भी ठीक है, पर मैं इसमें बीज निकाल के बनाऊंगी। ऐसे ना हमारे बच्चे भी खा लेते हैं, उनको भी करेले बहुत पसंद आते हैं। तो जो बच्चे करेले नहीं खाते हैं ना वो भी खाने लगेंगे अगर आप इस तरह से बनाएंगे। और जो ये मसाला बनाया है ना मैंने करेले में फिल करने के लिए, इसका टेस्ट बहुत अच्छा है। तो इसी तरह से आप ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिए यहाँ पर मैंने सारे करेले में अच्छे से मसालों को फिल कर देना है। ये देखिए दबा दबा के अच्छे से भरिएगा। तो ये देख सकते हैं मैंने मसाले को कितने अच्छे से करेले में फिल कर दिया है, दबा दबा के अच्छे से भर दिया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, मैंने बिल्कुल भी ज़्यादा तेल का यूज़ नहीं किया है। वैसे तो ये करेले बिल्कुल तैयार हैं खाने के लिए, पर मैं अभी दो मिनट के लिए इनको और फ्राई करूँगी कढ़ाई में, थोड़ा सा इसमें क्रंच लाने के लिए। तो यहाँ पर मैंने गैस के ऊपर देखिए कढ़ाई गरम कर लिया है और उसमें तेल, एक चम्मच तेल डाला था। तो यहाँ पर ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा और कर लेंगे ना तो इसमें हल्का सा क्रंच बना जाएगा, तो खाने में बहुत लाजवाब लगेगा। तो ज़रूर ट्राई करें अगर रेसिपी पसंद आई हो। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा और शेयर करिएगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you. और हाँ, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिए। चलिए, ओके, बाय बाय।